तो स्वागत है भाई आप सभी लोग का हेटी में के फेशन में जिसको माना जाता है माना क्या मतलब सेंसस के हिसाब से यह है अमेरिकाज की मतलब सेंट्रल साउथ नॉर्थ अमेरिका की सबसे करीब करें वाई स्वागत है आप सभी लोग का हेटी में अभी बज़ रहे हैं कल आगे थे हम कल हम दोफैर में चार एक बजे करीब आये होंगे और बगले दिन के दोफैर के दो बज रहे हैं सुपह ब्रेकफास्ट कर लिया था नीच चाही यह अपना एक होटल है वैसे तो ऑनलाइन तो फोर स्टार लिखाया पर भाई अगर इंडिया में होता तो इसको शा करीब ऑनलाइन काफी महेंगा दिखा रहा है पर हमने होस्टल वर्ल्ड.com एक साइट है उससे बुक क्या था उससे बुक कर दिया था हमने तो यहां से आप देख सकते हो केप हैशियन कास्च चहर केप हैटियन कहेंगे हम जैसे लोग मतलब यहां पर आकर पता चला केप पॉर्ट और प्रिंस पर वह अभी बहुत ज्यादा सिविल वार से जूज रही है स्टेबिलिटी नहीं है गवर्मेंट करक्ठ है दंगे फसाद बहुत ज्यादा हो रहे हैं तो यहां पर जाज तर ट्रैवलर लोग जाना पसंद नहीं करते और मेरे को भी इतना रिस्क पग मेरो रिख नहीं सेफ हैं बाहर जा सकते हो तो कोई द्क्कत जूबात नहीं है और साथ- 8-10 बज़े तक बहार गूम शक्ते हो तर तक कोई दिक्कत जूबात है नहीं और यहां पर एक special जगह को गहते है लबाडी बीच लबाडी बीच क्या था अगर केरिबीन आयलेंड्स स सीरीज देखियोगी जो हमने क्रूज लिया था रॉयल केरिबियन उन्हों लबाडी वीच एक तरह से खरीद लिया और उसके चारों तरफ फेंसिंग वगएर करके गार्ड्स यह सब बिठा दिये उसको सबसे सेफेस्ट मानते हैं और उसमें आप जा भी नहीं सकते हो उसमें स मतलब उनको असली हेटी नहीं दिखाता उनको मतलब बस एक प्रोटेक्टिड एरिया में घुमा देते हैं और फिर वो उने शिप पे बैठके वापीस चले जा रहे हैं तो अभी हम जा रहे हैं यहां से एक रेस्टोरेंट है लंच करने जा रहे हैं दो किलोमेंटर दूर है पैदल चलते-चलते में आपसे जितनी सिटी दिखा पाऊंगा फिर वापीस आते हैं इसकी स्टेवल है और काफी सेफ मानी जाती है और हेटी अमेरिकाज में कैसी कंट्री है जो इंडियन्स को वीजा नहीं चाहिए हेटी आने के लिए आता ही निये कोई डिरेक्ट यहां पर इंडियन मंदा कोई पहुंची नहीं बाता है इसलिए इन्होंने वीजा फ्री भी कर रखा है उल्टा पॉजिट साइट बॉर्डर पार करें डॉमेनिकन रिपब्लिक इंडियन्स को वीजा चाहिए अगर आपका शेंगन युएस वगरा है तो वीजा फ्री है क्यो इंडिया के अवरेज से भी काफी कम है तो आप उससे अंदाजा लगा सकते हो यह देश इत्ता गरीब है और जो देश मैंने देखे हैं जिसमें इंकम कम है वहां पर क्राइम रेट जादा है तो चलते हैं के पहेशियन के शहर को और आपको दिखाते हैं के पहेशियन हेटी है हेशियन गोर्दे और मैंने बताया जैसे आपको इनके देश में बड़ी दिक्कत आ रखे है पॉलिटिकल इनिसेबिटी दंगे फसाद यह सब चल रहा है तो इसकी वैल्यू बहुत जादा गिर गई है पहले एक डॉलर में आते थे बाई साथ यह तो खेर पचास का तो चीजे मतलब अब यहां पर लोगों के और दंगे हो रहे हैं और इंफलेशन बढ़ रही है बाईस परसेंट पर इंफलेशन चल रही है इनकी यह पचास का नोट यह पांसो का नोट और यह हजार का नोट तो हमने कुछ कल पचास एक डॉलर एक्सचेंज कर आया थे उस बिल्कुल और पहाड़ी के उपपर एए तो जाते वक्त पैदल जा सकते हैं आते वक्त वक्त वह वो बाइक टैक्सी लेनी पड़ेगी जो एक डो डॉलर दो डॉलर में छोड़ जाएगी चाहद अमको 2 km अटल है और चलते हैं तेखते हैं क्या माहूल है इस चेहर का अब एक डिल्कुल तो आपके आपके सब्सक्राइब अब तक तो होएगा तो होएगा अब क्या कर सकते हैं अब होटल में बैसने तो आई नहीं है इससे खदरना क्तरना देश कर चुका हूं में पर परमवीर भी झाल झाल यह देखो, आप देख सकते हो, American visa, Canadian visa, Schengen visa, जगह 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 ऐसे यह बोर्ड लगे हुए, परमवीर की एक बंदे से, इसको परमवीर ने पीट दिया, बहुत बुरी तर है, ना समझा दिया, उस बंदे को दमका दिया, यह जो, मतलब, जो बलेक लोगों से ना, थेखो, या रब कहोगे, क्यों कह रहा है, मैंने एफरिका में भी काई था, यह अपने आपको कहते ही बलेक है, ठीक है, तो, यह लोग ना दूर दूर से बोलने के बहुत ज़्यादा होते हैं, कुछ नहीं करेंगे आपको, बहुत र परंडी ने उसको धंकादिया समझ गया बना, पर चला ज़िए चुक लोगे, अब यहाँ पर रेश्टोन आए, और यह रेश्टोन ना, यहाँ पर सबसे महंगा है, मतलब, पूरे के फेश्यन में सबसे महंगा रेश्टोन ने और यहाँ के आप रेट देख लो, क्या है, मैं लिखाता हमको, यह पास्ता है, दस डॉलर में इनके डेड़ अजार बनते हैं, तो ग्रिल्ड चिकेन क्रीमी पास्ता बारा सोगा है, मतलब, दस डॉलर से भी कम की डिश है, इनका पिज़ा देख लो भाई, चेरी, सबसे महंगा पिज़ा बताता हूं को, उननीस सो पच सबसे महंगा रेश्टरेंट है, और यहां पर चुज़ा गुम रही है, दो तीन बार आचुके चुज़ा बार, और हमने इस बार इसको कैप्चर कर ले, कई लोग सोचते हैं, यह बात बना रहा है, ऐसे ही पागल बना रहा है, देख ले अब चुज़ा, इतना पागल बना का टाइम है निवाई, मेरे पास जो होता है, वही बोलता हूना तो, जैसी उमीद करा था ऐसा तो नहीं आया, क्योंकि मैंने उमीद करा था, मैंने नेट पे सर्च किया तो लालल कलर की ग्रेवी थी, पर है नीचे सोड़ी सी ग्रेवी, तो नहीं पानी है, और यह पता नही ब्राउन राइस हैं, और यह पता नहीं क्या है, और वह तो पासता है, वह मेरा, यह परमवीर पैसा रहा है, दोननों कहा है, यह भी मेरा, यह भी मेरा, यह भी मेरा, यह भी मेरा, यहां से खा के हम खाना निकल चुके है, मतलब वह उता है ना, उचे नाम फीके पकवान, व विल आया हमारा 26 और पतानी होटल में क्या था सब शांत ना हम से कोई बात कर रहा है ना अपस में कर रहे हैं और ऐसे बिल्कुल सैड मतलब जैसे जिन्दिगी से परिशान हो फिर आखरी में उस लड़की को एक डॉलर टिप बी दे दी इनके लिए बहुत बड़ी बात है एक जब जब ने ओटम से निकला दाना भाई पहले वाई मेरी यादत है कंट्री को उपजरू करने की ठीक है और एक ये भी ले रख था है कि वाई दुगान पर चापू और बंदू गलाउट ही है तो भाई मेरी थोड़ी आदत है कि मतलब पहले मैं देखता हूं माहूल कैसा पर रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूं तो मैंने जादे रिकॉर्ड किया निपर ये पूरा रिकॉर्ड कर रहा था लड़ाई भी हो गोगी एक बंदे से तो इतना बिकार माहूल नहीं रगा मेरे को आता है यह तो अब जाते वक्त मैं आपको दिखा दूंगा पूरा हम है और थोड़े ठीक ठाक हो गए अब तो यहां पे सफाई के मामला पर घर के पास दिखाऊंगा अरे बाल कटवाने हैं चल बाद में देखने हैं कि क्या दूती है वह सब्सक्रां तुड़ी बोजों पर मैं ही मांता है कि करता है तो सबसे सब्सक्ता उड़ा हुआ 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 है कि अब कि यह थोड़ा बढ़ी आ गया है अब हम सीटी सेंटर की तरफ जा रहे है जो इनका शार का सबसे अच्छा इरिया उसकी तरफ उदर मेरी ख्याल से कैथेड्रल होगा और थोड़ा आसपास का महुल देखने के लिए तो भाई मैं आपको बता रहा था यहां यह इतना डेंगरस है देश कि जो रॉयल करेविन क्रूज है ना उसमें केप हैटी में एक पार्ट गवर्म अच्छा इस अनॉर्मल हेटी का कोई भी बंदा उस एरिया में जा ही नहीं सकता उसका नाम है लबाडी लबाडी वीच आप सर्च करोगे सिरफ और सिरफ रॉयल केरेविन के जो वह होंगे क्या कहते हैं उनको पैसंजर वही जा सकते हैं वस और कोई भी नहीं जा सकता किसी को एंट्री नहीं है और जो सिरफ 300 एंपलोई उस पीच रिजॉर्ट पे काम करते हैं तो मतलब जो भी यहां पर आता है टूरिस्ट क्रूज से उनको असली हेटी के बारे में पता ही नहीं चलेगा कभी तो असली हेटी है क्या और वैसे भी वह टरते हैं बाड़ी ट्रीन ज में भूम सकता हूं और आम से गेला मेर को ऐसे कोई डर नहीं लगता बस ही है यार अपना फोन है एक ड्रेड लाक रुपेगा फोन है पाल तुम्हें छिन वा के क्या मतलब दाटा है इतना सार मैं तो लुट जाओंगा मैं तो घर पर भी जा पाऊंगा सारे पोन, बैंक, ब बजबूरी मढानी पड़ेगी अगर मैं वीडियो नहीं मनाता हूं तो मैं बिल्कुल भी गैमला नहीं काला हूं जो आप मेरे पीछे पुलिस वाला देख रहोगे बलैक में उसमें बुलेट प्रूफ जैकेट पैन रखिया है इंडिया में कोई भी पुलिस वाला कितना ही प्रूफ पैना नहीं दिखेगा आपको और यहां पर पुलिस वाला गजियों में बुलेट प्रूफ जैकेट पहने के घूम रहा है तो सब्सक्राइब फोड़ा अंदाजा लगा उपकी क्या अहलात है इसे इसके कि नौर किया आ गया इनका सिटी सेंटर कि सिटी सेंटर आ और यहां पर क्या है देखो पॉपकोन वाला आइसक्रीम वाले बहुत सारे हैं और इनकी आइसक्रीम की कार्ट में क्या है भाई यह तो आइसक्रीम की कार्ट है और पीछे भाई मुजिक सिस्टम जैसे इस वाली में देखो पीछे मुजिक सिस्टम इंस्टॉल कर रखा है तो अजीब ही तरह की आइसक्रीम है खाएगा इसक्रीम कह रादमी ठाकाना है ऐसे तो पेट ठाब होईगा अपर कहा लेक्ते हमन कर गया इसने अभी गया अगरा सबके प्राइस मतलब बना बना दिएंद जिसमें निकालकर लेवर भी आपर और यहीं समझ मर आए बस देखो ऐसा तेन इस तीन स्कूप दी हैं शायद भाई अभी टूरिस्ट इन्फरमेशन भी अमने जब पूछा ना तो कहते हैं बड़ा सेफ है भूमने के लिए पर अपनी प्रिकोशन हमेशा लेके चलनी चाहिए सब लोग गूर रहे हैं भाई जैसे पता नी क्या ही कर रहा हूं मैं आप पर पर तोड़ा तोर सा हो रहा था यह बता निया आइस क्रीम की रैडी के पीछे स्पीकर रख रख रखे हैं और आइस क्रीम थी भाई सो रुपे की इंडिया के सो रुपे यहां के 200 कुछ थे थी ठीक है चलो कोई सिकती है पर एक स्कूल की बच्ची है यह हमारा पिछा कर रह पर चलो कोई बोले जा रही है तो बाई मेरे को ठोड़ा दर भी लग रहा है बूद पर तो सट्रत लगता है अमरे को और सामने चर्च है मैंने ड्राजी है इसे वला चर्च के बार गूमरी है रेख ले और चोटी सी बच्ची सी बैक तांगे और ऐसे मतलब गूरने लग ल पर तांगे बाई बाई बढ़ा तो बाई मेरे पीछे बच्ची बैठी है ना वह है वह है वह है वह उगा पौना गंड़ा सिटी सेंटर पे गूमते वह पोना जिसको मीं पता मतलब 45 मिनेट्स हो गया एक भी सुविनियर की दुकान एक भी टूरिस्ट के लिए दुकान एक सब लोकल्स के लिए दुखाने सब एक टूरिस्ट कोई ने बना रखा है एक हाँ एक शेहर से दूर है उसके लिए आपको गाड़ी बाड़ी रेंट लेके जाना पड़ेगा फिर वह है वह है एक प्लेटी का फ्लैग ब्लू और रेड कलर और पीच में कुछ-कुछ मतलब बना रखा है यह को सरकारी बिल्डिंग है यहां से बापिस और यहां पर फेमज है बाइक टेक्सी और बाइक टेक्सी को में रेट पता गिया था तो कह रहे है तो सो लेंगे कुछ एक डॉल्र करीफ तो आर दो किलो मिट्र है पो चड़ाई पेदो साह जाना भी ले सकते है पहले तो खेर जा नहीं हो लेंगे, वो तो फारगे निकती बड़ेंगे खेलें, यह होटल का नाम क्या है? है एपिलेस हैं? पाप, उस डाप! यह से लॉडिये हैं लॉडिये हैं लॉडिये हैं? लॉडिये हैं, ज़ती हैं ना? आदर चले यह बश्कार एक्स 1000 है तो 1000 सीथी आ क्यों लो आई ट्रिपलिंग इन हैटी ट्रिपलिंग इन हैटी यहम बैड़के बाइक पे ओ केरे गा रहा है रास्ता देख लिए हो ठीक लिए के जा रहे क्या कहीं यह ले जे कहीं लूटन आपने गळलियों में मैपे देखी हो बाइ वोन पट जेगा द्यान रहा है कि वूू। तारशी अपिरी यह कहने पिछा गर रूटें इन है वहाँ वहाँ लूटी हो मदर मैं यू कमें यू कमें यू कमें यू कमें नाव नाव यहाँ बदमाशी इनाती यहाँ इदर से लेट है ना लेट लेले वहाँ गल्त लेगा ना यहाँ मैं भाई कर रहा था उन लड़कों को पोन देखते मनी मनी पैसे दो पैसे लो एक माईक लेलो परम बोले नाम पैदेते लेके तो अभी क्या हुआ कि हम बाईक प्यारे थे दो जने बैठके तो वह जो होटल का रास्ता था ना उपर जाने के लिए उस पर तीन चार लोग चिल लाने लग गए है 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 तो अभी क्वालिक होंगे भाई यह मतलब गैंग वैंग सी होगी यह मतलब ऐसी जुगी जो पड़ी साही लाका है तो हम बाईक से उतर गया ठीक है भाई हम पैदल चले जाएंगे बाईक ने ले लिए हम पैदल चले जाएंगे जाए तो है यह आरें आपके देंशों में ना दूसरे यह को कमाने देना ना खुद कमाना ऐसा है तो बाई नहीं तो भाई इससे मालिक से बाभी पूछ रहा कि भाई तेर को भी तो मतलब ये लोग मार सकते हैं तू इतना हमीर है। तुरिस्ट आ रहे हैं। पर मेरे इघ्ज़त करते हैं। क्योंकि पहले मिन коп थोड़े पाइसे देता था। बोला लिया। इसे जो मतलब एर्या में एर्या में रहने वाले लोग है। उनको मेने नौकरी दे रखी है। और देशों में कानून श्रिक्ट है इसमें आपको प्रिश्वत खिलानी पड़ेगी लोगों को अगर आपको जीना है तो यहां पर हो चुका है बाई संसेट और यहां से ऐसी कुछ दिख रही है सिटी और भाई इसने बचा लिया हमको पता नहीं को कह रहा था कि अर सेफ तो और पर क्या गरें यार एक बात तो सोचो यह यूट्यूबर को भी अपनी जिन्दगी चलानी है अच्छी वीडियो ना कोई देखता ही नहीं है सच बात ही है आज की तारिक में मैं एक अच्छी मोस्ट बीटिफुल बीच यह वह वीडियो बना हूँगा ना कोई देखे ग